नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुधांशु। कोरोना महामारी ने पूरे विश्व को अपनी गिरफ्त में ले लिया है और इन्फेक्टेड लोगों की संख्या दिन ब दिन बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। पूरे विश्व की आधी से ज़्यादा आबादी इस समय लॉकडाउन से गुजर रही है। हमारे देश में भी लॉकडाउन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 मई तक एक्सटेंड कर दिया। COVID-19 ने अर्थव्यवस्था से जुड़े हर एक सेक्टर को प्रभावित किया। एविएशन से लेकर टूरिज्म तक, ऑयल एंड गैस से लेकर पावर तक, ट्रांसपोर्टेशन से लेकर फाइनेंशियल सर्विसेज तक लगभग सारे सेक्टर इस COVID-19 से प्रभावित हुए। स्पोर्ट्स भी COVID-19 के प्रकोप से अछूता नहीं रहा। एक तरफ जहां 2020 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक को एक साल के लिए स्थगित किया गया, वहीं भारत में भी सबसे बड़े cricketing event Indian Premier League यानी IPL को भी लगभग कैंसिल कर दिया गया है। पूरे विश्व में सैकड़ों ऐसे स्पोर्ट्स इवेंट हैं जो COVID-19 से बुरी तरह प्रभावित हुए हैं और इसी कड़ी में एक नाम टेनिस के सबसे प्रतिष्ठित प्रतियोगिता विंबलडन का भी है। ये टूर्नामेंट 29 जून से 12 जुलाई के बीच खेला जाना था। इस टूर्नामेंट का आयोजन 1877 से लगातार होता आ रहा है और केवल पहले और दूसरे विश्व युद्ध के समय ही इसका आयोजन निरस्त किया गया था। यानी दूसरे विश्व युद्ध के बाद ये पहली दफ़ा होगा जब COVID-19 की वजह से इस टूर्नामेंट को कैंसिल किया गया है।
Since 1877, Wimbledon fans have embraced the championships. This summer, sadly, we must come together by staying apart. For now, we play suspended. We are united in hope that tomorrow will be better than today.
दोस्तों, टेनिस की दुनिया में सबसे प्रतिष्ठित टूर्नामेंटों में 4 ग्रैंड स्लैम आते हैं जिनको हम लोग मेजर भी कहते हैं और ये चारों ग्रैंड स्लैम्स हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन, विंबलडन और यूएस ओपन। ऑस्ट्रेलियन ओपन वर्ष का पहला ग्रैंड स्लैम है जो कि जनवरी में खेला जाता है। इसके बाद फ्रेंच ओपन मई जून में, विंबलडन जून जुलाई में और यूएस ओपन अगस्त सितंबर में खेले जाते हैं। जहां एक तरफ ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन हार्ड कोर्ट पर खेले जाते हैं, वहीं दूसरी तरफ फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। लेकिन सफ़ेद कपड़े, सख्त अनुशासन और टूर्नामेंट से जुड़ी प्रतिष्ठा वर्ष के तीसरे ग्रैंड स्लैम यानी विंबलडन चैंपियनशिप को दूसरे टूर्नामेंट से अलग बनाती है। विंबलडन एकमात्र ऐसा ग्रैंड स्लैम्स है जो घास पर यानी क्लब के ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है और इसी वजह से इसे लॉन टेनिस भी कहते हैं। All England lawn tennis club इस टूर्नामेंट का आयोजन करती है। इस टूर्नामेंट के रद्द होने से न केवल प्रशंसक बल्कि खिलाड़ी भी बहुत मायूस हुए और उन्होंने अपनी भावनाएं व्यक्त करने के लिए माइक्रो ब्लॉगिंग साइट यानी ट्विटर का सहारा लिया। लेकिन इस सब के बीच विंबलडन के आयोजकों के लिए एक अच्छी खबर ये है कि इस टूर्नामेंट के रद्द होने के बावजूद इसके आयोजक यानी All England lawn tennis club AELTC को 141 मिलियन डॉलर की राशि बीमे के तौर पर मिलेगी। विंबलडन के आयोजक पिछले 17 वर्षों से पैंडेमिक इंश्योरेंस के तौर पर हर साल लगभग 2 मिलियन यूएस डॉलर का भुगतान कर रहे थे।
इस खबर की जानकारी सबसे पहले sports business editor Darren Roble ने एक ट्वीट के माध्यम से दी। कुल मिलाकर वैसे तो इस बार प्रशंसक विंबलडन के रोमांचक मुकाबलों का लुत्फ नहीं उठा पाएंगे, लेकिन कम से कम विंबलडन के आयोजकों को इस कोरोना पैंडेमिक की वजह से नुकसान नहीं उठाना पड़ेगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.